हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना चैनल ट्रिकी बाय US GUPTA में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं 12th class का geography practical exam 2024 के महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं। इसीलिए आप इस वीडियो पर शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोग को geography practical का बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूं, जो आपको फाइनल एग्जाम 2024 में तहलका मचा देगा। इसीलिए आप इसको ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। यह आपको फाइनल एग्जाम में जो होने वाला है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप जान रहे हैं, आप लोग को 30 नंबर का practical होगा, जिसमें से आपको 10 नंबर पासिंग मार्क्स आपका 10 नंबर होगा, अर्थात 10 नंबर आपको पास के लिए होगा। उसके साथ ही आपको इसके लिए 3 घंटा का समय दिया जाएगा। तो चलिए देखिए कौन-कौन से क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही मह-, महत्वपूर्ण है, उस सब के बारे में हम इस वीडियो में देखते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित आंकड़ों द्वारा दंड आलेख की रचना कीजिए। अर्थात आपको दंडालेख की रचना करना है। जो आपको यहाँ पर डाटा दिया गया है, आप उसको डाटा को देख लीजिए। जैसा कि यहाँ पर डाटा में दिया गया है, नीचे आंकड़ों द्वारा दंड आलेख की रचना करना है, जिसमें राज्य के बारे में राज्य का है और वहाँ पर साक्षरता दर है। असम में आपका तिहत्तर पॉइंट वन एट है, जबकि बिहार में तिरसठ पॉइंट एट टू है, गोवा में आपका सतासी पॉइंट फोर जीरो है, गुजरात में आपका seventy nine point three one है, जबकि हिमाचल प्रदेश में eighty three point seven eight है, जबकि छत्तीसगढ़ में seventy one point zero five four है और आंध्र प्रदेश में आपका sixty seven point zero four है। इस तरह से आपका डाटा दिया हुआ है। इसी डाटा के सहायता से आपको आलेख बनाना है। तो चलिए किस तरह से आलेख बनाइएगा उसको हम यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी ढंग से बताने वाला हूँ। अगर आपको कभी भी आलेख बनाने के लिए कह देगा, दंडालेख बनाने के लिए कह देगा, तो मैं एक फॉर्मेट बता रहा हूँ, उस फॉर्मेट के माध्यम से आप अन्य दंडालेख की रचना कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले आपको जो यहाँ पर आपका वर्ष, यहाँ पर आपका राज्य का नाम हमेशा एक्स अक्ष पर लिखा जाएगा और जो आपका अंतराल दिया हुआ है अर्थात वहाँ पर जो बताया गया है उसको वाई अक्ष, यहाँ पर वाई अक्ष हो जाएगा और यहाँ पर एक्स अक्ष होगा, जैसा कि यहाँ पर हम बनाए हैं। जो देख रहे हैं इस तरह से आप बना सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पर आपको एक दिन स्टेट नेम अर्थात राज्य का नाम लिख दिए हैं और यहाँ पर रेट लिख दिए हैं किस तरह से बनाना है। इस तरह से आप बनाते हैं और सब अगर आप बना रहे होंगे तो आप गैपिंग भी ले सकते हैं। देख लीजिएगा आपका जिस तरह से माप रहेगा उसी की तरह से आप गैपिंग लीजिएगा और इस ढंग से आप बना कर अच्छा नंबर ला सकते हैं। इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ दिया गया है कि आंकड़ों की सहायता से वृत्त आलेख की रचना करना है। इसमें आपको डाटा यहाँ पर दिया गया है, भारत में फसलों का उत्पादन। इसके अंतर्गत एक दिन फसल का डाटा दिया हुआ रहेगा और एक उत्पादन का डाटा दिया हुआ रहेगा। फसल के नाम में आपका गेहूँ 700, जबकि गन्ना 180 और मक्का तिरासी और अन्य 23 रहेगा। इस तरह से आपको डाटा दिया रहेगा। इसी की सहायता से आपको वृत्त आलेख बनाना है। हम वीडियो को लॉन्ग होने से बचने के लिए मैं पहले ही आपको सॉल्यूशन करके यहाँ पर दे दिया हूँ। तो चलिए देखिए किस तरह से बनाना होगा। अगर आप उसको सॉल्यूशन करेंगे तो सबसे पहले आपको हेडिंग में लिखना होगा, वृत्त आलेख में दर्शाने के लिए हम उत्पादन को डिग्री में बदलते हैं, अर्थात डिग्री में बदलेंगे। डिग्री में बदलने के लिए इसका एक सूत्र होता है, अर्थात आपको जब डिग्री को बदलना होगा, कोई भी डाटा दिया हुआ रहेगा तो सबसे पहले आप दिए गए फसलों का उत्पादन बटा कुल उत्पादन करिएगा, अर्थात जितना उत्पादन दिया है उस सबको जोड़कर कुल उत्पादन निकाल लीजिएगा। इसके साथ ही इसको 360 डिग्री से गुना करना है, अर्थात 360 डिग्री से गुना करना है। क्यों? क्योंकि वृत्त का वृत्त कितना डिग्री का कोण बनाता है तो 360 डिग्री का बनाता है, इसीलिए हमको वृत्त का भाग निकालना है, इसीलिए हम 360 डिग्री से गुना करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम लोग चार कॉलम बनाएंगे, एक में क्रमांक संख्या लिखेंगे, जबकि दूसरा में फसल का नाम लिखेंगे, तीसरा में उत्पादन जो टन में दिया होगा उसको लिखेंगे। इसके बाद हम वृत्त का भाग किस तरह से निकाला जाता है उस तरह से हम यहाँ पर देखेंगे। तो जैसा कि यहाँ देख रहे हैं, गेहूँ में आपका 700 है और गन्ना में आपका 180 है, मकई में तिरासी है, अन्य में तेईस है, और इस सबको टोटल को हम जोड़ते हैं तो कुल हमारा नौ सौ छियासी हो जाएगा। अब चलिए हम लोग वृत्त का भाग निकालना होगा। तो वृत्त के भाग निकालने के लिए सिंपल तरीका है कि आपको जो यहाँ पर फार्मूला आप जो देख रहे हैं, ये फार्मूला पर आप विशेष ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर कह रहा है दिए गए संख्या, तो हमारा दिया गया संख्या 700 है और कुल उत्पाद कितना है तो यहाँ नौ सौ छियासी है, तो सात सौ बटा नौ सौ छियासी गुने तीन सौ साठ करेंगे। अगर हम ऊपर नीचे इसको काटेंगे, सात सौ को नौ सौ छियासी से काटेंगे तो ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा, इसीलिए हमने क्या कर दिया, एकदम सिंपल तरीका से आपको या, याद करना होगा कि 360 में आपको जितना अगर आपको वृत्त पाई चार्ट बनाना होगा, ठीक ना, तो उसके लिए हम क्या कर देंगे, सब टोटल जितना उत्पादन होगा जो भी होगा उसको कुल को 360 डिग्री से बाट भागा कर देंगे और जितना आपका मान आएगा, अर्थात यहाँ देखिए इतना से हम लोग भागा करते हैं और जितना मान आएगा वहाँ पर दिए गए दिए गए उत्पादन से हम लोग मल्टीपल करके डायरेक्ट निकाल सकते हैं। यह शॉर्ट तरीका है, अगर नहीं तो आप ऐसा करते हैं तो ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा। देखिए हमने इसको से इसको कट किए तो हमारा zero point three six five मिल गया, इसमें सब उतना ही मिलेगा, इसीलिए हम लोग डायरेक्ट क्या कर दिए, सात सौ से सात सौ से zero point three six five से मल्टीपल कर दिए तो दो सौ पचपन पॉइंट फाइव एट प्राप्त हुआ। उसी तरह से एक सौ अस्सी को zero point three six five से मल्टीपल कर देंगे तो पैंसठ पॉइंट सेवन टू डिग्री प्राप्त होगा। उसी तरह से तिरासी गुने zero point three six five से मल्टीपल करते हैं तो तीस पॉइंट थ्री जीरो हो जाएगा। इसके साथ ही तेईस को मल्टीपल करते हैं zero point three six five से तो एट पॉइंट फोर ज़ीरो डिग्री प्राप्त होगा। इस तरह से आप कर सकते हैं, जैसा कि हम आपको यहाँ बता रहे हैं। इसके साथ ही अगर आप जोड़ते हैं तो हमको 360 डिग्री आता है, जो हमारा वृत्त का कुल डिग्री हुआ। इस तरह से आप ज्ञात कर सकते हैं। अब जो यहाँ पर हमारा जो डाटा डाटा प्राप्त हुआ है उसी डाटा को हमको वृत्त में अंकित करना है। तो आप इस तरह से आप यहाँ जो देख रहे हैं डाटा को अंकित कर सकते हैं। तो चलिए देखिए किस तरह से मैं तो आपको यहाँ पर बता दूँगा हूँ, लेकिन सबसे पहले आपको इस सबसे पहले आपको वृत्त खींचना होगा। तो वृत्त खींचने के लिए आप एक नियत चाप ले लीजिएगा और चाप से उसे चारों ओर घुमाकर वृत्त बना दीजिएगा, जिस तरह से हम यहाँ पर बनाए हुए हैं। इस तरह से आप यहाँ पर वृत्त बना दीजिएगा और वृत्त बनाकर किसी एक केंद्र से एक त्रिज्या खींचिएगा और केंद्र के जहाँ से त्रिज्या खींचिएगा उसी को आप आधार बना लीजिएगा और आधार से आप डेढ़ सुइया आप चाँद की सहायता से डिग्री देख लीजिएगा। जैसा कि हम यहाँ देखे हैं, हमारे यहाँ दो सौ पचपन कह रहा था, इसलिए हम यहाँ पर 255 डिग्री बना दिए। इसके बाद अगला कह रहा था पैंसठ, तो फिर जहाँ पर आप डिग्री का देखे होंगे, यहाँ से यहाँ तक आप डिग्री का मान निकाले होंगे, तो फिर इसको हम आधार मानेंगे, इस आधार से भी हम इसका डिग्री निकालेंगे। इसके बाद इसको आगे के ज्ञात करने के लिए इसको आधार मानेंगे, इसका डिग्री निकालेंगे। इस तरह से हम डिग्री निकाल कर यहाँ पर लिख देंगे। इस तरह से आप बनाते हैं तो आपको फुल मार्क्स दिए जाएंगे।
इसके साथ ही आपको एक और क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, question number three, what is data, what are the type of data, what are the source for obtaining them. अर्थात डाटे क्या है, यह कितने प्रकार के होते हैं, इन्हें प्राप्त करने के स्रोत क्या है, उसके बारे में यहाँ पर पूछेगा। तो चलिए देखते हैं क्या है डाटा। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं, तो सबसे पहले हमको डाटा को जानना होगा। अर्थात डाटा, डाटा को एक, डाटा को ऐसी संख्याओं के रूप में परिभाषित किया जाता है जो वास्तविक विश्व के मापन को दर्शाते हैं। जैसे गर्मियों में मरुस्थल का तापमान 45 डिग्री सेंटीग्रेड, वही उत्तर भारत का तापमान 30 डिग्री सेंटीग्रेड, तो श्रीनगर का तापमान 10 डिग्री सेंटीग्रेड जैसे आंकड़े संख्यात्मक सूचनाएं आंकड़े कही जाती है। इसके साथ ही हम लोग आंकड़े के प्रकार के बारे में जानते हैं। जैसा कि आप जान रहे होंगे, आंकड़े दो प्रकार के होते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ आंकड़ों के दो प्रकार होते हैं, प्राथमिक आंकड़े और द्वितीयक आंकड़े। प्राथमिक आंकड़े को हम लोग गौण आंकड़ा भी बोलते हैं। इसके साथ ही यहाँ कह रहा है कि प्राथमिक आंकड़े, प्राथमिक आंकड़े पहली बार अनुसाधन करता है अथवा गणनाओं, गणनाकारों द्वारा इकट्ठा इकट्ठा किया जाता है, जैसे जनसंख्या, उत्पादन की मात्रा आदि प्राथमिक आंकड़े के उदाहरण है। इसके बाद हम लोग द्वितीय आंकड़े देखते हैं। तो द्वितीय आंकड़े दूसरे लोगों द्वारा संग्रहित किए जाते हैं जो सामान्य रूप से पत्र पत्रिकाओं, वेबसाइटों, सोशल मीडिया आदि के माध्यम से उपलब्ध होता है। आंकड़े के मुख्यतः दो, दो स्रोत होते हैं, पहला प्राथमिक आंकड़े के रूप में और दूसरा द्वितीय आंकड़े के रूप में। इसके बाद हम लोग देखते हैं प्राथमिक आंकड़े के स्रोत। तो इसके अंतर्गत व्यक्तिगत प्रेक्षण, साक्षात्कार, प्रश्नावली सूची आदि आते हैं, जबकि द्वितीय आंकड़ा के अंतर्गत स्रोत क्या हो जाएंगे, सरकारी, अर्ध सरकारी, अंतर्राष्ट्रीय, निजी प्रकाशन, समाचार पत्र, व्यक्तिगत और गैर पर, गैर सरकारी प्रलेख इत्यादि आते हैं। इस तरह से हम लोग यहाँ पर बता सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।